So hey everyone you watching KS Electrical YouTube channel. हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो आज की video single phase change over change over के ऊपर होने वाली है। आज की वीडियो में हम आपको सिंगल फेज changeover के फुल कनेक्शन समझाएंगे, detail by detail, step by step. तो आज की वीडियो दोस्तों पार्ट टू होने वाली है, क्योंकि पिछली वीडियो में हमने आपको पार्ट वन दिखाया था, जिसमें हमने changeover के दोस्तों कनेक्शन तो आपको बताए थे, पर उसमें हमने आपको ऑन ऑफ के लिए बताया था। तो हमारे एक सब्सक्राइबर का कमेंट आया था, सर हमें सिंगल फेज changeover के कनेक्शन बताइए, पर उसको दो पार्ट में वीडियो बनाइए। एक तो जिसमें हो गए सर हमारे ऑन ऑफ के लिए कनेक्शन, और दूसरे पार्ट में जो होगा उसमें सर हम हमारे पावर जनरेटर और लोड के जो कनेक्शन होंगे उसके ऊपर वीडियो बनाइएगा। तो पहली वीडियो दोस्तों हमने बना दी है, जिसमें हमने आपको पावर के सिर्फ कनेक्शन और लोड के कनेक्शन बताए थे। तो जिस मेरे फ्रेंड्स ने वो वीडियो नहीं देखी तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहाँ जाकर आप वॉच कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में हम आपको changeover के सेकंड पार्ट की वीडियो लेके आए हैं, जिसमें हम आपको पावर जनरेटर और लोड के कनेक्शन बताएंगे। तो ठीक है, I hope कि आपको वीडियो अच्छी लगे। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, और हाँ चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो let's start the video. तो सबसे पहले क्या है, सबसे पहले हमारे पास एक changeover है, ठीक है जी। तो आज हम इसकी फुल वायरिंग करेंगे स्टेप बाय स्टेप। तो सबसे पहले क्या है, सबसे पहले हम इसकी पावर की वायरिंग करेंगे, जिसे हम न्यूट्रल फेस भी बोलते हैं। तो उसके बाद हम लोड की वायरिंग करेंगे, तो फिर इसके बाद हम जनरेटर की वायरिंग करेंगे। तो ठीक है जी, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले क्या है, सबसे पहले ये changeover है, तो उसमें कुछ दोस्तों इस तरह के डायग्राम होते हैं। तो ये एक रोड होती है, तो उसके साथ ये हैंडल लगा होता है, जिससे हम changeover को ऑन ऑफ करते हैं। तो ठीक है जी, तो उससे पहले सबसे पहले क्या है, सबसे पहले ये चार ये टर्मिनल लगे हुए हैं, तो इनमें दोस्तों हम पावर के पावर के और लोड के और जनरेटर के कनेक्शन करेंगे। तो सबसे पहले क्या है, सबसे पहले हम इस टर्मिनल के बारे में जान लेते हैं। तो दोस्तों ये जो चार टर्मिनल है, ये दोस्तों इसमें हम कनेक्शन करेंगे। तो आप देख सकते हैं एक ये हमने लाल कलर की वायर अटैच की हुई है। तो दोस्तों ये वायर पहले से अटैच होती है, ठीक है जी। तो ये किसी भी कलर में हो सकती है। तो उससे क्या होता है, इस वायर से ये दोनों टर्मिनल, चाहे ये वाले हों चाहे ये वाले आपस में कॉमन होते हैं, तो चाहे ये वाले या ये वाले हो, ये कॉमन होते हैं। तो अब बात कर लेते हैं इसमें हम जनरेटर की वायर कहाँ लगाएं। तो जनरेटर की वायर लगाने के लिए सबसे पहले हमारे पास जनरेटर की दो वायरें होनी चाहिए। तो मान लीजिए ये हमारे जनरेटर की आ गई न्यूट्रल की वायर, ठीक है जी, और ये आ गई हमारे जनरेटर की फेज़ की वायर, ठीक है जी। तो जनरेटर की जो न्यूट्रल न्यूट्रल की वायर होगी दोस्तों, उसको हम इस पॉइंट पे कनेक्ट करेंगे, ठीक है जी, इस पॉइंट पे ये होगी हमारे जनरेटर की न्यूट्रल। तो जो फेज़ की वायर होगी उसको हम यहाँ पर कनेक्ट करेंगे इस टर्मिनल पे, ठीक है जी। ये तो दोस्तों होगी जनरेटर की वायर, ठीक है जी। तो उसके बाद क्या है, उसके बाद आ जाती है हमारी जो 220 वोल्ट है न्यूट्रल और फेज़, ठीक है जी।
ये आ गई हमारी 220 वोल्ट। तो उसका दोस्तों फेज़ का कनेक्शन जो होगा वो हम यहाँ पर कनेक्ट कर देंगे इस टर्मिनल पे। ये जो टर्मिनल खाली पड़ा है यहाँ पर हम कनेक्ट कर देंगे, ठीक है जी। तो ये हमारी जो न्यूट्रल फेज़ आ रही है हमारे मीटर से, तो उसकी दोस्तों फेज़ की वायर यहाँ कनेक्ट कर देंगे और न्यूट्रल की जो वायर है उसको हम यहाँ पर कनेक्ट कर देंगे, इस टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे, ठीक है जी। तो उसके बाद दोस्तों क्या है, उसके बाद हमारे पास बचता है लोड, ये बचता है हमारा लोड। तो लोड की वायर दोस्तों आप कहाँ कनेक्ट करेंगे, तो दोस्तों आप देख सकते हैं हम हमने जो हमारे जनरेटर की न्यूट्रल और फेज थी उसको फेज को हमने यहाँ पर कनेक्ट कर दिया और न्यूट्रल को हमने यहाँ पर कनेक्ट कर दिया। तो उसके बाद हमारे पास मेन पावर आ गई 220 वोल्ट जो हमारे मीटर से आ रही थी, तो उसका फेज की वायर जो होगी हमने यहाँ कनेक्ट कर दिया और न्यूट्रल यहाँ कनेक्ट कर दी। तो उसके बाद दोस्तों क्या है उस तो उसके बाद दोस्तों क्या है, उसके बाद आप देख सकते हैं हमारे पास ये दोनों टर्मिनल खाली पड़े हुए हैं, ठीक है जी। तो इनमें दोस्तों क्या है, ये दोनों टर्मिनल वायर की मदद से आपस में कॉमन किए हुए हैं, तो ठीक है जी। उसके बाद हम हमारे पास लोड बचते हैं, तो लोड की जो वायर होगी दोस्तों, लोड में आपने चेक कर लेना आपकी न्यूट्रल की वायर कौन सी होगी, फेज की वायर कौन सी होगी। तो उसको दोस्तों क्या है, फेज की वायर को आपने यहाँ पर कनेक्ट कर देना है जो आपके लोड की वायर होगी, ठीक है जी। ये आ गई लोड की वायर फेज। तो उसके बाद दोस्तों जो आपके लोड की न्यूट्रल की वायर होगी उसको आप यहाँ पर कनेक्ट कर दीजिएगा, ठीक है जी, ठीक है जी। तो अब आप देख सकते हैं आपके ये और दोनों टर्मिनल खाली पड़े हुए हैं। तो दोस्तों क्या होता है, आप जो आपके पास जो लोड की वायरें हैं, ठीक है जी, उसको आप चाहे यहाँ पर कनेक्ट कर दीजिए इन दोनों में, चाहे आप इन दोनों में कर दीजिए, क्योंकि ये दोनों वायर की मदद से कॉमन है, ठीक है जी। तो उसके बाद क्या है दोस्तों, उसके बाद जो आप ये रोड देख रहे हैं, ठीक है जी, ये वाली जो रोड है बीच वाली, ठीक है जी, तो इसमें दोस्तों क्या है, इसमें ना कॉपर की एक वायर लगी रहती है, तो वो डबल कनेक्शन की होती है। तो जिससे क्या होता है, जब उसको हम हम आपको बता देते हैं, ये आ गई आपकी कॉपर की वायर, ये ऐसे दोस्तों एल टाइप होती है, ठीक है जी, ठीक है जी। उसके बाद क्या होता है, जब हम मान लीजिए हमारा changeover अभी ऑफ कंडीशन में है, यहाँ नीचे को है, ऑफ कंडीशन में है हमारा changeover, ठीक है जी, ऑफ कंडीशन में है। तो दोस्तों ऑफ कंडीशन में क्या होगा, ये जो हमारी ये कॉपर की ये दो वायरें लगी हुई ये वाली, तो ये ऑफ कंडीशन में यहाँ पर आ जाएंगी, यहाँ पर आ जाएंगी, ठीक है जी, ये हमारी ऑफ कंडीशन में यहाँ पर आ जाएंगी। तो इससे क्या होगा दोस्तों, इससे ये होगा कि जब भी आपकी मान लीजिए आपकी पावर नहीं है तो आपका जेनसेट ऑन है, यानी आपका जनरेटर ऑन है, जेनसेट आपका ऑन है। तो दोस्तों जब आपका जनरेटर ऑन है तो उसकी जो पावर होगी, यानी उसकी जो न्यूट्रल की फेज, न्यूट्रल फेज की पावर होगी वो यहाँ पर आ रही होगी, फेज आपका यहाँ आ रहा है, न्यूट्रल आपकी यहाँ आ रही है। तो जब आप changeover को दोस्तों नीचे को करेंगे, यानी ऑफ कंडीशन नीचे को करेंगे, तो उसमें क्या होगा, ये जो आपकी कॉपर की दो वायरें हैं ये दोनों इस टर्मिनल पर टच हो जाएंगी, इस टर्मिनल पर टच हो जाएंगी, यहाँ पर टच हो जाएंगे, ठीक है जी। तो उसके बाद दोस्तों क्या, ये जो कॉपर की दो वायरें लगी हुई इस रोड से, ये भी दोस्तों आपस में नीचे नीचे टच हो जाएगी। इससे क्या होगा, आपका फेज यहाँ पर आ रहा है, तो जब ये कॉपर की वायर यहाँ टच होगी फेज में, ठीक है जी, यहाँ फेज में टच होगी, उसके बाद फेज यहाँ से होते हुए इस वायर में आएगा, ठीक है जी। तो उसके बाद क्या है, ये वाली जो रॉड है दोस्तों, ये कॉपर की जो रॉड लगी ये यहाँ पर टच होगी और फेज यहाँ पर आएगा। तो इससे क्या होगा, सॉरी न्यूट्रल यहाँ पर आएगी, ठीक है जी। तो उससे क्या होगा दोस्तों, आपका जो फेज है यहाँ पर आ गया, यहाँ से आपका फेज चला गया ऊपर इस टर्मिनल पे, क्योंकि इसमें वायर अटैच है तो यहाँ लोड में चला जाएगा। तो उसके बाद न्यूट्रल जो होगी, न्यूट्रल यहाँ से होते हुए यहाँ आ जाएगी और यहाँ से न्यूट्रल सीधी जाएगी जो आपके लोड, लोड की वायर लगी हुई है, लोड की न्यूट्रल की वायर लगी हुई है, ठीक है जी, यहाँ पर आ गई। तो उसके बाद दोस्तों क्या है, तो अब मान लीजिए बात ये आती है कि आपकी मान लीजिए आप पावर आ गई, ठीक है जी, तो आपने जनसेट जनरेटर को बंद करना है, तो आप करें, आप क्या करेंगे, आपकी पावर आ गई तो आपने changeover को ऊपर लगा देना है, ऊपर यहाँ पर, ऊपर यहाँ इस कंडीशन में कर देना है। तो इस कंडीशन में मान लीजिए ऑन हो गया ऊपर को, ठीक है जी। इस कंडीशन में आपने जब किया उसको, तो दोस्तों उससे क्या होगा, ये जो कॉपर की दो वायरें यहाँ पर लगी हुई हैं ये यहाँ से कट हो जाएंगी, ठीक है जी, यहाँ से कट हो जाएंगी, ये ऊपर लग जाएंगी, जैसे नीचे लगी थी वैसे ऊपर लग जाएंगी। तो ऊपर लगने में क्या होगा दोस्तों, ऊपर आपको पता ही है आपकी 220 वोल्ट आ रही थी, तो 220 वोल्ट की जो फेज की वायर यहाँ आ रही थी, ठीक है जी, और न्यूट्रल आपकी थी वो यहाँ पर आ रही थी, ठीक है जी। उससे क्या होगा, जब ये यहाँ टच हो जाएगी, ऊपर changeover ऊपर करेंगे, ऑन करेंगे ऊपर की तरफ, तो ये यहाँ पर टच हो जाएगी, यहाँ से ये यहाँ टच हो जाएगी, ठीक है जी। तो इससे क्या होगा, आपकी जो फेज की वायर है दोस्तों, उससे फेज यहाँ से होता हुआ इस लोड की वायर में आ जाएगा। तो ऐसे दोस्तों न्यूट्रल, ये, ये जो आपकी कॉपर की वायर लगी ये न्यूट्रल में टच हो जाएगी, तो यहाँ पर ये आपके लोड की जो न्यूट्रल की वायर है वहाँ फेज आ जाएगा, ठीक है जी। तो इससे आपकी जो इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट है वो ऑन हो जाएंगे, वो चलने लग जाएंगे। तो ऐसे ही दोस्तों जब आप changeover को नीचे करेंगे तो आपकी जो सप्लाई है वो, वो आपकी जनरेटर के ऊपर चलने लग, चल, चलने लग जाएगी। तो ऐसे ही जब आप ऊपर करेंगे तो वो पावर के ऊपर चलने लग जाएगी। तो I hope कि आपको कनेक्शन अच्छे से समझ लग गए होंगे, और अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks For watching.